Tamil Nadu battles the elements. अब आपसे अगर कभी पूछे प्रीलिम्स में कि हाल फिलहाल में चर्चा में sittanavasal किस धर्म से संबंधित है, बौद्ध, जैन, हिंदू, पारसी, यहूदी, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है, क्या याद रखना है कि sittanavasal जो है वो आपका जैन धर्म से संबंधित एक हेरिटेज साइट है जो कि तमिलनाडु में। अब न्यूज में क्यों आया? न्यूज में इसलिए आया है क्योंकि ये sittanavasal आप अपने स्क्रीन पर देखें, ये आपको दिख रहा होगा। अब न्यूज में क्यों आया? क्योंकि ये जो sittanavasal आपको जो देखने को मिल रहा है, ये sittanavasal क्या हो रहा है, इसका अधिकांश भाग अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो क्षतिग्रस्त हो रहा है। आप दीवारें देखिए, इसको क्या हो रहा है, क्षतिग्रस्त हो रहा है। और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने इसके संरक्षण के लिए बात की। भारतीय पुरातत्व यानी कि जो आपका आर्कियोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट, आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट, वो क्या कर रहा है कि इसके संरक्षण के ऊपर हमें ध्यान देना है, इसके कंजर्वेशन के ऊपर ध्यान देना है। और कंजर्वेशन के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसका डिजिटल रूप से जांच किया जाए। अब ये जो sittanavasal है जिसके बारे में मैंने कहा कि ये जैन धर्म से संबंधित तमिलनाडु में आपको देखने को मिल रहा है, इसके बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो ये जैसा कि इतिहासकार इसके बारे में बताते हैं कि ये सबसे पुराना आपको जो क्षेत्र है तमिलनाडु का, और जैन धर्म का या जैन प्रभाव का अगर हम बात करें तो एक प्रमुख स्थानों में से एक है। अब इस स्थान को अगर हम बात करेंगे दोस्तों, जब हम तमिलनाडु की बात कर रहे हैं और इतिहास के पन्नों को जब हम पलटेंगे तो जो वहां शासक नजर आ रहे थे, जो वहां राज्य नजर आते हैं, तो तमिलनाडु में एक राज्य आपको नजर आता है जो कि आप इतिहास में पढ़ते हो, पांड्य। मुझे उम्मीद है कि पांड्य जो है वो आपने सुना होगा। तो तमिलनाडु का एकमात्र स्थान है ये जहां हम पांड्य चित्रों को जो है देख सकते हैं, पांड्य कलाकृति को जो है वो देख सकते हैं। आप अपने स्क्रीन पर देखिए, ये आपको पांड्य कलाकृति के जो है वो लक्षण देखने को मिल रहे हैं। अब इस sittanavasal के बारे में बात करें और इस sittanavasal में जो आपके निर्माण हुए हैं, जो आकृति है, इस आकृति को अगर आप देखेंगे, जो गर्भगृह है, गर्भगृह के ऊपर जो छत है, उन छत को अगर आप देखेंगे, ठीक है ना, जो कलाकृति आपको देखने को मिलेगी इसके अर्ध मंडपम में, जो मंडप समझ रहे हैं ना, ऊपर से जो ऐसे ढक्कन टाइप का होता है, जो ढका हुआ होता है, तो ये कलाकृति आपको चौथी या छठवीं शताब्दी के आसपास की कलाकृति देखने को मिलेगी। और सेम ये कलाकृति आपको अजंता की गुफाओं में भी देखने को मिलेंगी। यानी कि अजंता के गुफाओं के जो प्रारंभिक उदाहरण है वो आपको यहां देखने को मिलेंगे। और इसके लिए जो तकनीक का यूज किया गया है इसको बनाने के लिए, इस तकनीक को कहा जाता है fresco secco technology, fresco secco तकनीक, ठीक है ना। तो ये भी आपके लिए क्या हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया, फ्रेस्को सेको तकनीक।
क्लियर है? फ्रेस्को सेको तकनीक का जो है उपयोग किया। अब मैंने कहा कि ये आपका क्या देखने को मिल रहा है, एकमात्र स्थान है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला न्यूज है आपके स्क्रीन पर पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखने को मिल रहा है, हिंदुस्तान टाइम्स से लिया हुआ न्यूज है। न्यूज है शना।